हेलो दोस्तों, सॉलिडिटी फंडामेंटल कोर्स में आपका स्वागत है। मेरा नाम अंजलि है और इस कोर्स में मैं आपकी गाइड रहूँगी। तो आज के पार्ट में हम मैपिंग के बारे में डिस्कस करेंगे। मैपिंग एक रेफरेंस टाइप डेटा टाइप है, जैसे कि हमने स्ट्रक्ट और इनम पढ़े थे, वैसे ही मैपिंग भी एक रेफरेंस का टाइप का डेटा टाइप है और आज हम उसके बारे में जानेंगे। तो मैपिंग है क्या? जैसे कि मैंने आपको बताया ये एक रेफरेंस डेटा टाइप है, मतलब इसका हम आ, बाकी रेफरेंस डेटा टाइप्स की तरह ये भी जो है डेटा का जो है एड्रेस या फिर लोकेशन सेव करता है, रेफरेंस पॉइंट पॉइंटर की तरह रेफरेंस करता है, ना कि ये डेटा एक्चुअल जो है वो कॉपी करता है। तो अगर आपने किसी और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में डिक्शनरी या hash table data structure use किया है तो आप इसको आराम से समझ पाएँगे और आ, बाकी लोगों के लिए भी ये एक बहुत ही आसान सी चीज़ है, बट बहुत यूजफुल कॉन्सेप्ट है ये, क्योंकि मैपिंग का जो डेटा टाइप है, जब आप स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स अपने लिखने शुरू कर देंगे तो आपको समझ आएगा कि इसकी बहुत ज्यादा यूटिलिटी और यूज केस है, मतलब काफी काम आने वाला डेटा टाइप है ये। क्यों? क्योंकि ये हमें हेल्प करता है एक की वैल्यू पेयर बनाने में। की वैल्यू पेयर मतलब दो चीजों की रिलेशनशिप बिल्ड करने में ये काफी ज्यादा मदद करता है। और ये एक यूनिक की वैल्यू पेयर होता है, मतलब कि एक तरीके की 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 वैल्यू अगर आपने मान लीजिए की कोई वन सेट की है, की आपने वन रखी है, इसका मतलब कोई भी डेटा टाइप हो सकता है वैसे की का, इंटीजर भी, बुलियन भी, कोई भी वैल्यू टाइप डेटा टाइप इसका हो सकता है। तो मान लीजिए हमने इंटीजर रखा है और हम की कहते हैं वन है, तो अगर हम वन के अगेंस्ट वैल्यू कुछ सेव करते हैं, मान लीजिए हम अपनी कोर्स की आईडी को वन देते हैं और कोर्स का नाम सॉलिडिटी रखते हैं, तो हमने की आईडी वन के अगेंस्ट सॉलिडिटी नेम रख दिया, तो अब वन के अगेंस्ट हम कोई और नाम नहीं रख सकते। तो इसको बोलते हैं यूनिक की वैल्यू पेयर होना, कि अगर हम कभी भी बाद में अपने कोड में जाके इस मैपिंग डेटा टाइप को यूज करके ए, उसमें की की वैल्यू वन भरेंगे तो ऑटोमेटिकली हमारे पास जवाब सॉलिडिटी ही आएगा, उसमें कोई कॉन्फ्लिक्टिंग चीज नहीं आ सकती कभी भी। तो डेटा डालते वक्त अगर आपने मान लीजिए एक आईडी पे सॉलिडिटी सेव कर दिया और आप दोबारा जाते हो एक पे रस्ट सेव करने, तो वो अपडेट हो जाएगी वैल्यू, सॉलिडिटी की जगह रस्ट सेव हो जाएगी, एरर नहीं आएगा कोई। अगर आप एक दोबारा सेम की वैल्यू पे कुछ नई वैल्यू डालना चाहते हो तो वो ओवरराइट हो जाती है, बट कभी भी दो वैल्यूज जो है वो नहीं सेव होती। तो कल को आप जो रिट्रीव करोगे तो वन की जगह rust solidity course, rust course निकल के आएगा, सॉलिडिटी नहीं आएगा। तो इसीलिए ये एक यूनिक की वैल्यू पेयर को सेव करती है। तो इसका यूज केस क्या है, जैसे कि आप समझ सकते हैं बहुत जगह पे इसको यूज होता है। अगर आपने सपोज कर लिया एनएफटी मिंटिंग के लिए आपने एक वो बनाया है कि कौन से एड्रेस मिंट करके उसको बंद हो जाए, मतलब दोबारा मिंट ना कर सके, तो आप क्या करोगे, एड्रेस की एक की वैल्यू पेयर बनाओगे जिसमें की में आप एड्रेस लिखोगे, इथीरियम का एड्रेस, और उसके अगेंस्ट आप एक बुलियन सेव कर लोगे, येस और नो, ट्रू और फॉल्स, इसने मिंट कर लिया है कि नहीं कर लिया। जैसे ही वो बाय डिफॉल्ट फॉल्ट फॉल्स होता है, तो सॉलिडिटी में क्या होता है कि नल का कॉन्सेप्ट नहीं हमने पढ़ा है। तो अगर आप की वैल्यू पेयर में की रखते हो एड्रेस और वैल्यू रखते हो बुलियन, तो अगर आप ना भी कोई बुलियन वैल्यू सेव करो तो बाय डिफॉल्ट फॉल्स रिजल्ट आपको आ जाएगा, भले ही आपने की वो सेट नहीं करी। तो आपके कोई भी एड्रेस आप डालोगे आंसर आएगा बाय डिफॉल्ट फॉल्स। बट जैसे ही उस बंदे ने एनएफटी मिंट कर लिया तो आप क्या करोगे, आप मैपिंग की उस एड्रेस को जाके क्या कर दोगे, ट्रू कर दोगे। जैसे ही आप उसको ट्रू कर दोगे और कल को आप रिट्रीव करके देखोगे कि भाई इस मैपिंग की वैल्यू क्या है, या तो आप फॉल्स उम्मीद कर रहे हो कि डिफॉल्ट है, मतलब कुछ डाला ही नहीं था तो फॉल्स आएगी, बट अगर वो ट्रू निकल के आती है मतलब इसने एनएफटी मिंट किया हुआ है, इसको अलाउ नहीं करना, तो फिर आप वैसा कोड लिखोगे कि उसको एनएफटी मिंटिंग अलाउड नहीं होगी। तो ये एक वन ऑफ द एग्जाम्पल है जो मैपिंग का एक यूज केस है। मैपिंग के और बहुत सारे यूज केसेस हैं। हम स्ट्रक्ट बना के पूरा पूरा कंप्लीट स्ट्रक्चर बना के डिटेल्स उसकी डाल के उसको भी एज वैल्यू यूज कर पाते हैं। तो बस इसमें दो चीजें ध्यान देने वाली हैं कि जो आपकी की होती है वो तो कोई भी बिल्ट इन डेटा टाइप हो सकती है। बिल्ट इन डेटा टाइप मतलब यूजर डिफाइंड डेटा टाइप नहीं होना चाहिए या रेफरेंस टाइप डेटा टाइप नहीं होना चाहिए। आपकी कोई अनसाइंड या साइंड इंटीजर हो गया, स्ट्रिंग हो गई, बुलियन हो गया, एड्रेस हो गया, ये सब अलाउड है। इनफैक्ट स्ट्रिंग तो रेफरेंस टाइप डेटा टाइप होती है, बट स्ट्रिंग भी अलाउड है, बाइट एरे भी अलाउड है। बट रेफरेंस डेटा टाइप बाकी जो बचे हैं जैसे कि डायनामिक एरेज हमने पढ़े थे वो, या फिर स्ट्रक्ट हमने पढ़े थे, या इनम हमने पढ़े हैं, तो की जो है उसका डेटा टाइप कभी भी वो डायनामिक एरे, इनम, स्ट्रक्ट्स ये सब नहीं हो सकता। जो वैल्यू टाइप्स जो हमने पढ़े थे सिंपल, बेसिक, प्रिमिटिव जो सॉलिडिटी के होते हैं, वो हमेशा की के टाइप ले सकते हैं। बट वैल्यू जो है की वैल्यू पेयर में की पे तो रिस्ट्रिक्शन है, बट वैल्यू पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। वैल्यू आपकी सिंपल सी अनसाइंड इंटीजर, साइंड इंटीजर कुछ से लेकर कोई कॉम्प्लिकेटेड सा स्ट्रक्ट भी हो सकता है, तो वैल्यू पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, वो कोई भी डेटा टाइप हो सकती है। तो ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स का ध्यान रखने हमेशा कि की जो होती है वो बिल्ट इन डेटा टाइप ही हो सकती है, ज्यादा से ज्यादा कोई बाइट एरे या स्ट्रिंग हो सकती है, उससे ज्यादा रेफरेंस डेटा टाइप कोई और अलाउड नहीं है। बट वैल्यू जो है वो कुछ भी हो सकती है, कोई भी डेटा टाइप हो सकती है। हम ज्यादातर देखेंगे कि हमारी जो मैपिंग में होता है वो एड्रेसेस को लेकर बहुत हेल्प होती है मैपिंग स्टोर करने में। वो हम जब कोड लिखेंगे आगे चलकर कॉम्प्लेक्स कॉन्ट्रैक्ट कोड्स बनाएंगे तब आपको उसकी यूटिलिटी ज्यादा उस टाइम समझ में आएगी। बट फिलहाल के लिए हम इसका बेसिक सा सिंटैक्स देख लेते हैं। इसमें हम लिखते हैं मैपिंग कीवर्ड और अंदर हम डेटा टाइप्स मेंशन करते हैं। जैसा कि मैंने बताया की का डेटा टाइप क्या है, इंटीजर है, बुलियन है, एड्रेस है, जो भी है हम यहाँ मेंशन करके equal to greater than sign से एक एरो बनाते हैं और फिर वैल्यू का डेटा टाइप मेंशन करते हैं। तो मान लीजिए आपके कोड में आपने एक स्ट्रक्ट बनाया, कोर्स नाम का स्ट्रक्ट जैसे हमने क्रिएट किया था जब हम स्ट्रक्ट पढ़ रहे थे, तो हमने एक स्ट्रक्ट बनाया था जिसका नाम हमने कोर्स रखा था, उसमें हमने उसकी एक आईडी रखी थी, उसका नाम रखा था, एक बुलियन रखा था कि वो फ्री है कि पेड है। तो वो सारी हमने डिटेल्स रखी थी और हम उस पूरे के पूरे स्ट्रक्ट को, जिसका नाम कोर्स था, यहाँ पे कोर्स लिख सकते हैं वैल्यू टाइप की जगह, तो वो समझ जाएगा कि स्ट्रक्ट जो कोर्स इन्होंने बनाया है वो वाला डेटा टाइप जो है वो इसको रेफरेंस करेंगे। तो हम क्या करेंगे, बेसिकली की टाइप हो गया हमारा कुछ इंटीजर यानी कि आईडीज वगैरह, और उस आईडी के अगेंस्ट हमने पूरी की पूरी वैल्यू सेव कर ली। तो जिन लोगों को डेटाबेसेस का थोड़ा सा नॉलेज है, आपको पता है टेबल में हम ये काम करते हैं कि एक आईडी, यूनिक आईडी मेंशन करते हैं कि यूनिक आईडी वन प्राइमरी की जिसको हम बोलते हैं, और उसके अगेंस्ट हम सारा डेटा स्टोर करते हैं। तो कभी भी हमें डेटा जब देखना होता है तो हम वो प्राइमरी की पास करते हैं और उससे हमें पूरा का पूरा डेटा निकल के आ जाता है कि उसका क्या जो भी स्टोर्ड है। वही सेम काम अगर ब्लॉकचेन पे करना होता है तो हमारा मैपिंग जो है वो डेटा टाइप हमारे लिए सबसे ज्यादा काम आता है। और जैसे कि मैंने आपको बताया मोस्ट कॉमनली यूज्ड जो डेटा वैल्यू टाइप है इसमें वो इथीरियम होता है, मतलब data type key type Ethereum address होता है और वैल्यू टाइप कुछ भी हो सकता है। तो ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ इसी के साथ यूज हो सकता है, आप सिंपल डेटा टाइप्स भी रख सकते हो, बट इसका काफी मतलब एक बढ़िया एग्जांपल है कि अगर आप इथीरियम एड्रेस लिखो, जैसे मैंने बताया एनएफटी मिंटिंग देखनी है तो आप एड्रेस को की में लिखो और उसकी एक वैल्यू सेट कर लो, ट्रू फॉल्स, कोई स्ट्रिंग स्टोर कर लो या कुछ भी कर लो। तो ये काफी अच्छा यूज केस इसका होता है। काफी बार आप देखोगे कि एड्रेस को यूज करके मैपिंग्स जो है हमारे कोड में लिखी जाती है, बहुत कॉमन प्रैक्टिस है। तो चलिए थ्योरी पार्ट इतना ही, अब थोड़ा सा रीमिक्स आईडी में जाके मैपिंग को लिख के डिप्लॉय करके रिजल्ट्स देखते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक मैपिंग नाम का कॉन्ट्रैक्ट बनाया है जिसमें लाइसेंस लाइन और वर्जन मैंने मेंशन कर दिया है। आइए अब एक मैपिंग डेटा टाइप बनाते हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया शुरू करेंगे हम, इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, शुरू करेंगे हम मैपिंग लिख के, डेटा कीवर्ड जो है हमारा मैपिंग है राउंड ब्रैकेट में। तो मान लीजिए हम एक सिंपल सी मैपिंग का डेटा टाइप बनाते हैं। मान लीजिए हम एक कोर्स की डिटेल्स जैसे कि हम डिस्कस कर रहे थे, तो हम एक मैपिंग बना रहे हैं जिसमें हम कोर्स आईडी जो है उसको की रख रहे हैं और वैल्यू में हम एक सिंपल उसका कोर्स का नाम सेव कर रहे हैं। आप एक कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्ट भी बना सकते हो, सारी डिटेल्स उसमें आ जाएंगी, मल्टीपल डिटेल्स, बट फिलहाल के लिए हम एक सिंपल सिर्फ यूज के समझने के लिए बनाते हैं जिसमें मैं कहती हूँ कि जो मेरी मैपिंग की चाबी होगी, की होगी, वो होगी एक अनसाइंड इंटीजर, जिसकी हेल्प से मैं जो सेव करूंगी वो होगी एक स्ट्रिंग, ठीक है। और इसका इस मैपिंग पब्लिक कर देते हैं इसको विजिबिलिटी, और इसका नाम दे देते हैं कुछ कोर्स डिटेल्स कर देते हैं इसका नाम, ठीक है। अब जैसा कि आप जानते हैं कि ये एक स्टेट वेरिएबल डेटा हो गया है। अब ये डेटा टाइप हमने खुद डिफाइन किया, यूजर डिफाइन हो गया है ये, बट या तो हम इसको यहीं पे डिक्लेयर करते, बट हमने ऐसा नहीं किया। तो अब हम इस वैल्यू इसको कुछ सेट करनी है, तो इसके लिए हमें क्या लिखना पड़ेगा, एक फंक्शन लिखना पड़ेगा। तो चलिए अब एक फंक्शन लिखते हैं। फंक्शन का नाम मैंने लिखा सेट वैल्यू, मैंने यूज़र से इनपुट कराई, क्या इनपुट कराई मैंने? एक तो कोर्स आईडी इनपुट कराई कि किस कोर्स आईडी के अगेंस्ट क्या कोर्स का नाम होगा, तो नाम मैंने यूज़र से लिया। जब मैं स्ट्रिंग लिखती हूँ फ़ंक्शन में तो हमेशा मुझे मेमोरी साथ में लिखना पड़ता है, ये मैंने आपको बताया था पहले भी। तो आप स्ट्रिंग के बाद लिखें मेमोरी, और मान लीजिए हमने इसका नाम दे दिया आर्ग्यूमेंट का कोर्स नेम, ठीक है। इसको हम पब्लिक कर देते हैं और कर्ली ब्रैकेट में अब हम कोड लिखेंगे। तो अब सिम बहुत सिंपल है। अब देखिए कैसे मैपिंग को सेट करते हैं। तो अभी तक हमारी मैपिंग ब्लैंक है, हमने सिर्फ़ डिफाइन करके इसको छोड़ रखा है। अब हम यूज़र से क्या मांग रहे हैं, फ़ंक्शन के थ्रू हम मांग रहे हैं कोर्स आईडी और उसका कोर्स नेम। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपनी मैपिंग लिखेंगे। तो जैसा कि एरेज में होता है सिमिलर ही है बिल्कुल सिंटैक्स इसमें। स्क्वायर ब्रैकेट में हम की लिखेंगे जो कि है कोर्स आईडी हमारे केस में, कुछ भी हो सकता था जो यहाँ पे पास करते आप, वो आप यहाँ लिखते। पर ये सॉलिडिटी चेक करता कि आपने अनसाइंड इंटीजर पास किया है ना, क्योंकि मैपिंग की की जो थी अनसाइंड इंटीजर होनी चाहिए, तो ये सिर्फ़ अनसाइंड इंटीजर एक्सेप्ट करेगा। मान लीजिए इसको मैं इंट कर दूँ और अगर मैं अब कोर्स आईडी को सेव करूँगी ना, मान लीजिए इसको करके इक्वल्स टू जो कोर्स नेम, वैल्यू इसकी क्या होती है, कोर्स नेम कर देती हूँ। तो अगर मैं जैसे ही इसको सेव करूँगी, आप देखिए एरर आ जाता है यहाँ पे। एरर क्या कह रहा है कि ये ये जो है वो गलत है, तो इसलिए मुझे इसको you int करना होगा। और you int के बाद अभी भी कुछ चीजें, कोर्स डिटेल्स हमने लिख दी, कोर्स आईडी नेम पब्लिक कर दिया, फ़ंक्शन हमने लिख दिया सेट वैल्यू, स्ट्रिंग में नाम लिख दिया और एक ब्रैकेट एक्स्ट्रा डाला हुआ है, सॉरी। तो ये अब अब ग्रीन हो गया। तो देखिए ये अब ग्रीन हो गया है, मतलब हमारा कोड सक्सेसफुली कंपाइल हो गया। अब इसको डिप्लॉय कर लेते हैं। जैसे ही मैं इसको डिप्लॉय करती हूँ, जूम कर लेते हैं थोड़ा। अब देखिए तो ये मेरी मैपिंग क्रिएट हो गई है। तो स्टार्टिंग में मेरी मैपिंग में कुछ भी नहीं है। मान लीजिए मैं वन आईडी पे कोर्स डिटेल पे क्लिक करती हूँ तो मुझे एक एम्प्टी स्ट्रिंग मिलती है। नल नहीं मिलेगा कभी भी सॉलिडिटी में, एम्प्टी स्ट्रिंग मिलेगी क्योंकि कुछ सेट नहीं किया। बट अगर मैं सेट वैल्यू फ़ंक्शन के लिए वन भेजती हूँ आईडी में और सॉलिडिटी भेजती हूँ कोर्स नेम में और सेट वैल्यू पे क्लिक कर देती हूँ और अब मैं कोर्स डिटेल पे क्लिक करती हूँ तो देखिए सॉलिडिटी रिटर्न हो गया, मतलब ये वैल्यू यहाँ पे सेट हो गई। सिमिलरली मान लीजिए अगर मैं कोर्स आईडी टू भेजती हूँ इसमें और पहले कुछ नहीं भेजती, अभी टू नहीं है, तो अगर मैं टू चेक करूँ पहले तो देखूँगी कि ब्लैंक आएगा। बट जैसे ही मैंने टू में सेट की rust, course name rust set करा और सेट वैल्यू कर दिया क्लिक, अब दोबारा क्लिक करिए तो मेरे पास रिटर्न वापस आ गया रस्ट। तो ये मैपिंग ऐसे डेटा की जो रिलेशनशिप्स है वो सेव करके रखती है। तो मैपिंग डेटा टाइप के बारे में इतना ही, मिलते हैं अगले लेसन में।